सूरजपूर हत्याकारंड मामले में सरकार ने स्पी एमार रहीरे को पुलीस मुख्याले नवा राइपूर भेज दिया है इस पर पूर्व मंत्री और विधायक अजय चंदराकर ने कहा कि उन्हें पहले ही हटाया जाना चाहिए था उन्होंने कॉंग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि अपराधियों के साथ कॉंग्रेस के फोटो फ्रेम करने चाहिए साथ ही चंदराकर ने कॉंग्रेस की चुनावी स्थिती और भाजपा संगठन चुनाव पर भी अपनी राय व्यक्त की सरगुजा विकास प्राधिकरण की बैठक और डी एर अभिरतियों के घेराव के मुद्दे पर भी उन्होंने अपने विचार साजा किये अभनपूर उसका मुख्य लाका है अध्यन कर लें जाके पूछ ले जो जो संका है उसको जन अदालत लगा लें भाई आप लोग कैसे सदसे बने कितना पहिछा मिला क्या नहीं मिला कैसे हुआ तो यह बकवास से मुक्ति हो जाएगी उनको उनकी आत्मा को सांती मिल जाएगी कि मैं अगली बार फर्जी आरोपने लगाऊंगा कर जैसे एसाई भरती का मामला हल हुआ वैसे ही सरकार पहल करके इस मामले को भी हल करना चाहिए और उन लोगों को भी धैर बराना चाहिए एसाई की परिक्षा के लिए जो लोग थे रिजल्ट के लिए वो सारी चीजों मे जैसे निर्णे हुआ इसमें भी सरकार कभी न कभी निर्णे करेगी ठीक है लोग तंत्र में नौजवान थोड़ा अग्रही होते हैं और उनको उतना करने का उसर मिलना चाहिए सासन प्रसासन को नौजवानों की बात को अन्याथा नहीं लेना चाहिए प्रदेश उनका है अपनी बात के लिए कहीं भी एक अत्र हो सकते हूं उसके वो बहुत अलग धंसे सोचने की जरुवत नहीं यह आप लोगों जो सदस्ता भी हाँ चल रहा है अब ही सक्री सदस्ता के बाद संगठन चुनाओं होंगे और देखिया आप उम्मिदवार खोज रहे हैं हमारे निरवाचा नधी कारिता हो गए संगठन चुनाओं के रहपूर दक्षिन में आप कांग्रेस के उम्मिदवार खोज रहे हैं सुप्रीम कोट ने एडी को फटकाल दे जाली तारी जो है कलट रंसे की गई थी जब वो एस्टीडी के सम्मान में पहुंचे थे तो एडी ने क्यों उस्वार खाली अईसा है सहाब इतने सारे अदालत इतने सारे बैरक इतने सारे प्रकरण अब किसम किसम Mr. आदे कौन से प्रकरण में लिए तो एक खतम होता है दूसरा दायर हो जाता है दूसरा खतम होता है तीसरा करनामे इतने हैं कि किसम किसम प्रतिकृर्या दे हैं इसलिए जो चल रहा है वो सहीं